जय भीम दोस्तों, Navyan Economic Education इस चैनल पर आपका स्वागत है। मैं पंकज तांबे आपको आज कंज्यूमर बिहेवियर के बारे में बताऊंगा और उसमें एक मॉडल है एंजल कोलाट ब्लैकवेल मॉडल। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत ज़रूरी है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर लाइक ना किया है तो, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे पता चलेगा मुझे ऐसे वीडियो बार-बार बनाने हैं। इस मॉडल में पांच स्टेप होते हैं। एक होता है अवेयरनेस। अब ये अवेयरनेस क्या होता है, जैसे आप देखते हैं कि एडवर्टाइजमेंट्स आती है, ठीक है, होर्डिंग लगे होते हैं या आपके घर पे पॉम्पलेट्स आते हैं, तो इससे क्या किया जाता है, अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है। अब जैसे ही अवेयरनेस क्रिएट हो गई, आप क्या करते हो, आप जो इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है उसे प्रोसेसिंग करना चालू करते हो, ठीक है, कि प्रोडक्ट कैसा है, क्या है। उसके बाद आप इवैल्यूएट करते हो कि भाई एडवर्टाइजमेंट में लिखा है बीस परसेंट डिस्काउंट है या तीस परसेंट डिस्काउंट है, तो आप क्या करते हो, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट से आप कंपेयर करना चालू कर देते हो। तो आप क्या करते हो, इवैल्यूएट करते हो। उसके बाद आप परचेसिंग का डिसीजन लेते हो, और जैसे ही आपने प्रोडक्ट परचेस कर लिया, आप प्रोडक्ट की क्वालिटी जज करते हो, और अगर आपको प्रोडक्ट पसंद आ गया तो अब क्या होगा, जो कंपनी है उसे कस्टमर मिलते रहेंगे, क्योंकि आप ही बताओगे यह प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, तो कंपनी को एक कस्टमर मिल गया, साथ ही कस्टमर और भी ज़्यादा कस्टमर्स को बताएगा। तो यह हो गया एंजल कोलाट ब्लैकवेल मॉडल। अब यह जो एंजल कोलाट ब्लैकवेल मॉडल है, यह economic model of consumer behaviour है, और जिसे हमें social model of consumer behaviour से इंटीग्रेट करना है। अब हमारे समाज में कुछ pharmacy की दुकानें हैं, कुछ हमारे आ, किराना शॉप है जो बड़े हैं, फिर कुछ कपड़ों की दुकान होगी, और कुछ ब्यूटी पार्लर्स या फिर ब्यूटी से रिलेटेड कोई स्टोर्स हो गए जहाँ पे लिपस्टिक्स और भी बहुत सारी चीज़ें, बैंगल्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा मिल रहे होंगे। तो मान लो हमने पकड़ लिए हैं यह चार शॉप्स, ठीक है। अब इन चार शॉप्स को मिलकर अपनी ब्रांडिंग कैसे करनी है, ठीक है। तो हमने डिस्कस किया है एंजल कोलैड ब्लैकवेल मॉडल। अब मान लेते हैं ये pharmacy है, इस pharmacy के पास एक कस्टमर आ रहा है जो उसका रेगुलर कस्टमर है और जो हर साल कम से कम चार हज़ार रुपये या पूरी फैमिली मिला के छः हज़ार या उससे ज़्यादा की मेडिसिन खरीद रहा है, ठीक है। यह आपका रेगुलर कस्टमर है और आप इस कस्टमर को बिल्कुल खोना नहीं चाहते हो, आप इसे फुल सर्विस दे रहे हो। भैया आप पर्ची दे दीजिए, हम आपको होम डिलीवरी पे करा देंगे। अब इस कस्टमर को और भी ज़्यादा अगर आपको रिटेन करना है तो आप क्या करोगे भाई, अगर आप हर साल मेडिसिन खरीद रहे हो इतने क्या, तो आप क्या कीजिए, एक कूपन जनरेट कीजिए कि भाई यह कूपन जनरेट हुआ है इस पर्टिकुलर महीने में, मान लो अप्रैल महीने में आपको इस पर्टिकुलर किराना दुकान से अगर आप शॉप से अगर आप सामान खरीदोगे तो आपको कुछ डिस्काउंट मिलेगा, मान लो पाँच परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, या आपका कूपन इस तरीके का ऑफर देगा। मान लो गारमेंट दुकान से आप अगर कोई बनारसी साड़ी या फिर कोई क्लॉथ या जीन्स कुछ भी खरीदते हो तो आपको कम से कम तीस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो यह किराना भी अपने आदमी का होगा या गारमेंट भी अपने ही आदमी का होगा। और जैसे मैं यहाँ अप्रैल महीना लिखा है, अप्रैल महीना क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि इसके बाद शादियों का सीज़न चालू होता है, ठीक है। या फिर आप कूपन जनरेट कर सकते हो ब्यूटी प्रोडक्ट्स में। आप अगर आप एक हज़ार रुपये की खरीदी करते हो तो यहाँ भी आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। गारमेंट में तीस परसेंट हो सकता है, किराना शॉप पे वैसे भी डिस्काउंट्स बहुत कम होते हैं तो पाँच परसेंट हम मान लेते हैं, ठीक है। तो यह आपके कोलैबोरेशन पे डिपेंड है। Pharmacy वाला क्या करेगा, इन तीनों से कोलैबोरेट करेगा। किराना शॉप वाला क्या करेगा, किराना शॉप वाला अपने रेगुलर कस्टमर्स के लिए कूपन जनरेट करेगा और वो गारमेंट्स और pharmacy शॉप से कूपन दिलवाएगा, ठीक है। अगर आप जैसे किराना शॉप हो गया, किराना शॉप कहेगा कि भैया आप किस एरिया से आते हो, ठीक है, अगर आप इस पर्टिकुलर एरिया से आते हो तो यह pharmacy से आप जो भी मेडिसिन खरीदोगे उसमें आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। अब क्या हो रहा है इसमें, आप क्या कर रहे हो, इस कूपन के ज़रिए आप कर रहे हो अवेयरनेस क्रिएट। यह देखो अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। और कूपन में लिखा रहेगा कि भैया आप दो या तीन महीने में कभी भी खरीद लो। तो अब जैसे ही कस्टमर को कूपन मिला, वो क्या करेगा, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग करना चालू करेगा। भैया मुझे तो कूपन मिल गया है और जो pharmacy या किराना शॉप ने जो pharmacy या गारमेंट स्टोर बताया है वह घर के पास ही है, शायद pharmacy घर के पास होगी, गारमेंट शॉप दो तीन किलोमीटर दूर होगा, मेन मार्केट के तरफ कहीं पे भी हो सकता है, या गारमेंट वाला घर पे भी आ सकता है अगर फ़ोन कॉल किया जाए तो, ठीक है। जैसे बनारसी साड़ी हो गया तो वो लोग आ जाएंगे, ठीक है। तो यह क्या हो गया, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग हो गया। अब pharmacy जो कि अपना नीड होता है, गारमेंट जो अपना नीड होता है, तो भैया उसे तो खरीदना ही खरीदना है, तो वो इवैल्यूएशन करना चालू करेगा, परचेसिंग डिसीजन लेगा, और अगर, अगर माल यह क्लिक हो गया तो जो आउटकम जो आएगा, अब उसे लगता है कि भैया मुझे सस्ते में मिल गया है, तो जो भी चीज़ सस्ते में मिली हुई है और क्वालिटी की मिली हुई है, तो जो भी दुकान होगा उसकी क्या होगा, कस्टमर रिटेन होगा और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स आपको मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, तीन चार डिफरेंट सेगमेंट्स की जो दुकानें हैं उन्हें एक दूसरे के बीच कोलैबोरेट करना ही पड़ेगा अगर बिजनेस बढ़ाना है तो। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, यह जो मैं वीडियो बनाया है यह सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, ठीक है। आपको जो भी बिजनेस करना है आप अपना ड्यू डिलीजेंस और सोच समझ के आप अपने मॉडल बनाइए। मैं यह नहीं कर रहा हूं कि यह परफेक्ट मॉडल है, ठीक है। इसमें कुछ बातें हो सकती है, जैसे यह चार दुकानें हैं, इनके बीच का कोलैबोरेशन और इनके बीच का आ, जो क्वालिटी कंट्रोल है अगर यह बहुत अच्छा है, ठीक है, तो सक्सेस होने के चांस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो जैसे ये pharmacy है, यह पाँच साल पुरानी है, और यह किराना शॉप अगर पाँच साल पुराना है या तीन साल पुराना है जिसका मार्केट में अच्छा रेपुटेशन है, तब जाके आप कोलैबोरेट कर सकते हो। तो आपको कोलैबोरेशन भी ध्यान से रखना है। सारी चीज़ें मैं इस वीडियो से नहीं बता पाऊँगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ यह सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए यह वीडियो है। आपको जो बिज़नेस करना है वहाँ आपका डिसीजन होगा, ठीक है। तो यह वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। जय भीम।